जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dearness Allowance के विषय में। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर ये जो Dearness Allowance है इसका मतलब क्या होता है, किस व्यक्ति को ये Dearness Allowance दिया जाता है और क्यों दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। दोस्तों ये जो Dearness Allowance है इसको हम हिंदी में महंगाई भत्ता के नाम से जानते हैं। इसकी शुरुआत होती है वर्ल्ड वॉर सेकेंड से, यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध से। जो वर्ल्ड वॉर सेकेंड है वो उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक चला था। अब वर्ल्ड वॉर तो खत्म हो गया, लेकिन जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ तो उस समय पूरे विश्व के अंदर जो महंगाई थी वो चरम सीमा पर थी, यानी कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। और इसमें सबसे ज़्यादा जो खाने पीने वाली वस्तुएं थीं उनकी जो महंगाई थी वो बहुत ज़्यादा एक बड़े लेवल पर पहुंच चुकी थी, जिसके कारण जो भी खाने पीने की चीज़ें थी वो महंगी हो चुकी थी। अब ऐसे में पूरे विश्व के अंदर सरकारों ने क्या किया कि उनके जो सरकारी कर्मचारी हैं या उनकी जो फोर्सेस में, जो सेनाओं में जो सैनिक हैं, जो पुलिस है, ऐसे जो उनके सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आने वाले एम्प्लॉयज़ हैं, उनको एक फूड Dearness Allowance दिया गया। यानी कि खाने पीने की चीज़ों को जो महंगाई बढ़ी थी उस महंगाई को कंट्रोल करने के लिए उन कर्मचारियों की जो सैलरी है उसके अंदर एक भत्ता जोड़ा गया और उस भत्ते का नाम था फूड Dearness Allowance. तो ऐसे में जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो उसके बाद इसको लाया गया और फिर इसको आगे कंटिन्यू किया गया। अब भारत की बात करें तो भारत में इसको सबसे पहली बार साल 1996 में 1 जनवरी को लाया गया और ये देश के अंदर जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर या पब्लिक सेक्टर के अंदर कर्मचारी काम कर रहे हैं उन सभी के लिए इसको मैंडेटरी कर दिया गया। और इसी के साथ जो पेंशनर हैं, यानी कि जो लोग पेंशन लेने वाले हैं, उनके लिए भी इस Dearness Allowance को यहाँ पर लाया गया। दोस्तों ये जो Dearness Allowance है इसको लाने का मकसद यही था कि जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारी हैं, एम्प्लॉयज हैं, उनको जो महंगाई है उससे एक ढाल उनको दी जाए, उससे बचाया जाए, ताकि कम से कम महंगाई का प्रभाव उन कर्मचारियों पर पड़े, उनकी फैमिली पर पड़े, उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है उस पर पड़े। तो इसलिए उनकी सैलरी के साथ साथ यहाँ पर Dearness Allowance यानी महंगाई भत्ते को जोड़ दिया गया। आज के समय में ये जो महंगाई भत्ता है इसकी प्रतिशत है 50%, यानी कि जो सैलरी का 50% हिस्सा महंगाई भत्ते के तौर पर यहाँ पर दिया जाता है। मान के चलिए किसी व्यक्ति की सैलरी है, जो बेसिक सैलरी है वो है तीस हजार रुपए और 50% के हिसाब से पंद्रह हजार रुपए फिर यहाँ पर Dearness Allowance बनता है। तो इस व्यक्ति की जो टोटल सैलरी हुई वो हुई पैंतालीस हजार, यानी कि तीस हजार बेसिक सैलरी और उसका 50% यानी कि पंद्रह हजार यहाँ पर डीए हो गया, Dearness Allowance.
अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो Dearness Allowance है ये जब आपकी सैलरी में जोड़ा जाता है तो ऐसा नहीं है कि इस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, ये टैक्स के दायरे में आता है। आपकी जो सैलरी है, जो आपका डीए आपको मिल रहा है, उन टोटल उन दोनों को जोड़ के आपकी सालाना इनकम जो है वो अगर यहाँ पर इनकम टैक्स के दायरे में आती है तो आपको फिर इस डीए पर भी टैक्स देना होगा सैलरी के साथ इसको जोड़कर। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि क्या प्राइवेट सेक्टर में भी इस डीए को दिया जाता है? तो भारत के अंदर ये मैंडेटरी है पब्लिक सेक्टर के लिए और जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उनके लिए। हालांकि प्राइवेट सेक्टर में ये अनिवार्य नहीं है, यानी कि कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर कोई कंपनी देना चाहे तो उस पर कोई रोक भी नहीं है। और आज जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो अपने एम्प्लॉयज़ को डीए देती हैं। दोस्तों, इसमें बड़ी बात यह है कि ये जो महंगाई का भत्ता दिया जाता है, Dearness Allowance दिया जाता है, इसको दिया जाता है इन्फ्लेशन को देखते हुए। लेकिन जब बात आती है कि क्या सबको एक ही तरीके से डीए दिया जाएगा, एक ही प्रतिशत से दिया जाएगा, तो इसका जवाब है नहीं। इसमें देखा जाता है कि जो भी सर्विसमैन है, जो भी वो नौकरी कर रहा है, वो किस एरिया में है, क्योंकि जो इन्फ्लेशन है वो लोकेशन वाइज चेंज होता रहता है। गांव में महंगाई कम होगी, शहर में महंगाई ज़्यादा होगी। इस तरीके से यहाँ पर अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से ये जो हमारा डीए है ये चेंज होता रहता है। ये लोकेशन टू लोकेशन वेरी करता है कि वो जो सर्विस कर रहा है वो व्यक्ति वो कहाँ पर काम कर रहा है, उसी हिसाब से इसको डिसाइड किया जाता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि आखिर ये Dearness Allowance क्या होता है, किसको दिया जाता है और क्यों दिया जाता है। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।